Hello friends, welcome back to my channel. मेरा चैनल पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो आज मैं जल्दी फ्री हो गई थी और कल तीज भी है, सो मैंने अपने हाथों में मेहंदी लगा लिया था। मैंने सोचा चलो दिन में लगा लेते ताकि शाम तक अच्छे से सूख जाती है। और साथ ही मैंने अपनी प्लेट भी रेडी करके रख ली थी पूजा की जो भी सामग्री होती है उसे। ये केवड़ा है, केवड़े का पत्ता है सॉरी, उसमें जो फूल होता है नाम मात्र का आता है लेकिन आता ज़रूर है। और ये देखिए मेरे मेहंदी में कलर भी आ गया था। साथ ही मैंने सुबह जो चीज़ें रात में नहीं रख पाई थी वो सुबह जैसे दूध हो गया, दही हो गया, भोलेनाथ को बहुत सी पत्तियाँ चढ़ती है तो वो सभी भी इकट्ठी करके मैंने एक जगह पर रख ली थी। और घर में सारी पूजा वगैरह कथा सब कर लिया। उसके बाद में हर्षित और मैं दोनों मंदिर के लिए जा रहे थे। तो इतनी चीज़ें हो जाती है ना वहाँ ले जाने के लिए, प्लेट में सभी चीज़ें नहीं आ पाती है, सो मैंने एक पॉलीथीन में भर के हर्षित को दिया था। इसी वजह से मैं हर्षित को साथ भी ले जा रही थी। और आप देख पा रहे होंगे मंदिर में इतनी भीड़ थी, बिल्कुल जगह नहीं थी, सब अपनी अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे थे और कुछ लोग कथा भी कर रहे थे पीछे की तरफ, आप देख पा रहे होंगे। यहाँ मंदिर में तीन जगह पर शिवलिंग बने हुए, मिट्टी से बनाते हैं भोलेनाथ का शिवलिंग। तो तीन जगह पर शिव पार्वती बने हुए, उसके बावजूद भी सभी लोग बैठे हैं अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे थे और पूरी श्रद्धा और भावना से सभी लोग पूजा कर रहे थे और भजन वगैरह भी चल रहा था इसी तरह। और मेरी भी बारी आ गई तो मैंने अपनी पूरे प्रोसेस से अपनी पूजा ख़त्म करी। उसके बाद में जो कपड़े वगैरह लाई थी वो मैंने पंडिताइन को दे दिए। और अंदर मंदिर में भी एक बार पूजा दर्शन वगैरह करने के बाद हम लोग घर ही चले जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर भी मुझे बालू से बनाने रहते हैं। और ये मुझे पंडिताइन ने फूल दिया था केवड़े का, तो उसे सूंघ करके मैंने प्लेट में रख लिया, क्योंकि जो चढ़ाना था वो मेरे पास था। तो बस इसे सूंघ करके ही खाना खाते हैं, मतलब कुछ भी चीज़ खाते हैं या पानी पीते हैं तो इसे सूंघ के करते हैं। इस वजह से मैंने प्लेट में रख लिया संभाल के। और उन्हें कपड़े वगैरह देने के बाद में मैंने अपनी सारी पूजा ख़त्म करी और दर्शन करके फिर मैं घर आई थी। उसके बाद फलाहार लिया था। मसालेदार फलाहार नहीं लेते, मीठी चीज़ों का ही लेते हैं या फ्रूट लेते हैं, दूध लेते हैं, इसी तरह का। तो बस वो करा। उसके बाद देखिए मैंने अपने घर में बालू मंगवा ली थी और बालू से मुझे शिवलिंग बनाना था। हमारे घर में बरसों से इसी तरह शिवलिंग बनता आ रहा है, इस वजह से बनाना ही होता है। तो देखिए मैंने बालू से ही बनाया था, मेरे दादिया सासू जी और वो लोग भी बालू से ही बनाते थे, बस इसी वजह से मुझे बनाना रहता है। तो बालू के शिव पार्वती बना लिए थे, नंदी महाराज बनाए थे और जो घर में गणेश जी की पूजा करते हैं उन्हें रख लिया था बाद में तो उन्हीं से पूजा कर लेंगे, गणेश जी नहीं बनाए मैंने यहाँ पर। तो इस तरह से मेरा जंगल रेडी हो चुका था, पूरा जंगल बनाते हैं तो मैंने पाटे पर बनाए थे और कुछ फूल वगैरह भी हर्षित ने लगा लिए थे। मुझे यहाँ पर रेड लगाने थे लेकिन रेड मिले नहीं तो बस इस तरह से हर्षित ने कर लिए और हम के शाम की पूजा के लिए बैठ गए थे। तो देखिए घर में जो भी पूजा होती वो करने के बाद में यहाँ बालू के जो शिव पार्वती बनाए थे उनकी पूजा वगैरह किया और पूरा प्रोसेस यहाँ पर भी करते हैं हम लोग। जनेऊ पहनाते हैं, कपड़े वगैरह पहनाते हैं, पूरा जैसा हम सुबह मंदिर में करते हैं बस इसी तरह से पूरे प्रोसेस से यहाँ पर पूजा वगैरह होती है। उसके बाद में सुबह भी होती है और मैं आपको दिखाती हूँ केवड़े का फूल इस तरह का होता है। ये देखिए तो कुछ तो फूल मैंने सुबह चढ़ा लिया था वहाँ मंदिर में और कुछ अभी चढ़ा रही हूँ। बस इस तरह से यहाँ हो गया और बाकी मेरे सूंघने का जो सूंघ करके चीज़ें खाने या पानी पीने के लिए लेते ना, वो मुझे पंडिताइन ने दे दिया था तो बस वो मेरे पास है। तो सारी पूजा ख़त्म होने के बाद हमने आरती वगैरह किया और इसी तरह रात में भी जागरण वगैरह करेंगे, एक दो बार पूजा होगी, फिर सुबह भी हम जल्दी उठ कर के पूजा कर लेते हैं और तुरंत ही अच्छा मुहूर्त होता है उसी वक्त तो यहाँ से हटा भी लेते हैं और उन्हें विसर्जित कर लेते हैं। तो बस इस तरह से हमारी पूजा होती है पूरी तीज की और उसके बाद हम गणेश जी को भी बिठा लेते हैं, अगर बिठाना होता है, नहीं तो हमारे घर में जो होते हैं उनकी तो पूजा हम लोग करते ही हैं, क्योंकि तीज के दूसरे दिन ही गणेश चतुर्थी पड़ जाती है तो उनकी पूजा वगैरह तो हम लोग करते हैं। सो मेरा ब्लॉग कैसा लगा एंड thank for watching.